नमस्कार मित्रों, आज से हमारे चैनल पर प्रधानमंत्री यशस्वी छात्रवृत्ति योजना की तैयारी करवाई जाएगी, जिसका वीडियो आपको रोज़ कितने बजे मिलेगा? पाँच बजे, रोज़ पाँच बजे आपको वीडियो मिलेगा। इसमें हम कैसे पढ़ेंगे थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं आज, ये क्योंकि हमारा पहला वीडियो है तो इस पर हमारी जो क्लासेस हैं वो रोज़ पाँच बजे आएगी और हम सब्जेक्ट वाइज पढ़ेंगे। जैसे सबसे पहले हम सब्जेक्ट को ले रहे हैं विज्ञान को, तो विज्ञान का प्रत्येक जो टॉपिक है क्लास आठ वाला आ, उसको हम कवर करेंगे। उसके बाद में हम सामाजिक विज्ञान को लेंगे, उसके बाद में हम मैथ को लेंगे और उसके बाद में जो आपका वो रीजनिंग वगैरह है उनको लेंगे। तो इस तरीके से चारों जो सब्जेक्ट आपके आने वाले हैं उनको हम प्रत्येक टॉपिक को कवर करेंगे, क्योंकि दोस्तों आपको पता है वो आपको पचहत्तर हज़ार रुपये दे रहे हैं तो वो ऐसे ही तो देंगे नहीं, उसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, प्रत्येक टॉपिक के क्वेश्चन आपको याद करने पड़ेंगे। तो चिंता ना करें, इस चैनल के माध्यम से आपको याद करवाए जाएंगे। और दूसरी बात एक और भी है कि प्रत्येक संडे को आपका टेस्ट भी इसी चैनल के माध्यम से हमारा ऐप है वहाँ पर लिया जाएगा, तो अपने चैनल पर बने रहिए क्योंकि इसके माध्यम से आपकी बहुत ही अच्छी तैयारी अब होने वाली है। तो चलिए फिर आज की जो तैयारी है, आज का जो वीडियो है उसको शुरू कर लेते हैं। लेकिन ये थोड़ी सी बेसिक सी जानकारी देनी थी, और अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है पीएम यशस्वी स्कॉलरशिप योजना का, कि इसमें आ, मतलब आपके कई सारे डाउट हो सकते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी वाला, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हो। अगर आपको पहले से अच्छी तरीके से पता है तो फिर तो उसको देखने की ज़रूरत नहीं है, फिर तो आपको बस ज़रूरत है सिर्फ पढ़ने की। तो ये विज्ञान के लिए हमारा पहला मॉडल पेपर है। देखिए पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि खरीफ की फसल का उदाहरण है। आपसे सौ परसेंट मान के चलो ये क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, मतलब ज़रूरी नहीं है वहाँ पर ये ऑप्शन आपको देखने को मिले, ऑप्शन बदल दिए जाएंगे। आपसे वहाँ पर ये पूछा जाएगा कि बताओ निम्न में से खरीफ की फसल कौन सी है, निम्न में से रबी की फसल कौन सी है। तो यहाँ पर आपको एक काम करना है, वो ये करना है कि आपको जितनी भी रबी की फसलें हैं उनको और जितनी भी खरीफ की फसलें हैं उनको याद कर लेना है, अपनी कॉपी में लिख लेना है, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। तो देखो यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो खरीफ की फसल होती है, तो बरसात वाली जो फसलें होती हैं ना, बरसात वाली, वो होती हैं खरीफ की फसलें, ठीक है। जैसे अभी वाली जो फसलें हैं ना वो सभी खरीफ की फसलें हैं। जैसे अभी क्या क्या है, जैसे अभी हम बात करें तो अभी हमारा सोयाबीन है, अभी हमारा जैसे यहाँ पर मूंग, उड़द, ये जो सभी मक्का, ये सभी फसलें किसकी हैं, ये सभी खरीफ की फसलें हैं, ठीक है। तो इनको ज़रूर याद कर लेना। और फिर इसके बाद में जो सर्दी में वाली जो फसलें होती है वो होती हैं रबी की फसलें, ठीक है। तो उनमें जैसे आपने गेहूं आ जाएगा, सरसों आ जाएगा, चना आ जाएगा, तो वो जो फसलें हैं वो रबी की फसलें होती हैं। तो इनको इस तरीके से याद करना है आपको, ताकि एक भी क्वेश्चन आपका छूटे नहीं। तो इसका हमारा जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सोयाबीन। सोयाबीन एक क्या है, खरीफ की फसल है। दूसरा क्वेश्चन है, दाने को भूसे से अलग करना क्या कहलाता है। जैसे वो भूसा मतलब कोई भी फसल है उससे वो दाना निकालते हैं ना फसल, जो भी अपना जैसे मान लो गेहूँ है, गेहूँ की फसल उग रही है, उसमें से हमने गेहूँ निकाल लिया, ट्रॉली में भर लिया, तो वो ये ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो इसको बोलते हैं थ्रेसिंग। क्या बोलते हैं दोस्तों, थ्रेसिंग बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है कि दानों को भूसे से अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? और कमेंट में अपना राज्य का नाम जरूर लिख देना कि आप कौन से स्टेट से हो। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, जंतुओं के द्वारा प्राप्त खाद्य पदार्थ हैं। इसका मतलब जिसको, जिस पदार्थ को जंतुओं के द्वारा हमें मिलता है, है ना, वो और हम खाते हैं, वो पदार्थ कौन सा है बताओ। गेहूं जंतुओं से मिलता है क्या? नहीं मिलता, तो ये गलत हो गया। आलू, आलू भी नहीं मिलता, ये तो पौधों से मिलता है। सोयाबीन भी पौधों से मिलता है। लेकिन शहद आपको बताएं एक जंतु से मिलता है, मधुमक्खी से, है ना, तो ये शहद यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है हमारा, जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर निरूप नियमित रूप से उगाए जाते हैं तो फिर इसे क्या कहते हैं? वैसे तो ये बहुत ही सरल क्वेश्चन है, लेकिन इसमें आपको कंफ्यूजन होगा, तो इसको ध्यान से देखना। ये कराएं कि जैसे मान लो ये, ये एक ज़मीन है, इस पर कई सारे पौधे एक ही प्रकार के, जैसे गेहूं के मान लेते हैं, ये पौधे उग गई, तो ये अब हम इसको क्या बोलेंगे? तो हम इसको बोलेंगे फसल, है ना। क्या बोलेंगे? फसल। अनाज नहीं बोलेंगे, अनाज तो दूसरे हो गए। जैसे मान लो हमने कपास के पौधे उगा दे तो फिर उसको अनाज थोड़ी ना बोलेंगे, इसलिए अनाज नहीं बोलेंगे। खेती तो ये ज़मीन हो गई, कृषि भी ज़मीन हो गई, तो राइट आंसर अपना क्या हो जाता है? राइट आंसर अपना हो जाएगा फसल। तो आपको याद रखना है कि जो हम बड़े पैमाने पर जो एक ही किस्म के पौधे उगाए जाते हैं उनको बोलते हैं फसल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वपोषी का उदाहरण है। स्वपोषी किसे कहते हैं? जो अपना पोषण स्वयं करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? स्वपोषी बोलते हैं। अब बताओ गाय एक स्वपोषी है क्या? नहीं है भाई। गाय, गाय तो घास पर चारे पर निर्भर है, तो वो स्वयं पोषण कहाँ कर रही? नहीं करी। स्वयं पोषण का मतलब है जो अपने द्वारा, खुद के द्वारा ही मतलब भोजन बना ले अंदर के अंदर ही और उसी को खा ले, ठीक है ना। बकरी है, ये भी चारे को खाएगी, तो ये भी स्वपोषी नहीं है, तो ये तो गलत हो गई। मनुष्य भी भाई मतलब जानवरों को खा लेगा, है ना, मतलब उसके बाद ही पेड़ पौधों से जो भी अनाज वगैरह मिलता है उनको खाएगा, तो मनुष्य भी स्वपोषी नहीं है। लेकिन आम का पौधा किसी से कुछ भी नहीं मांगता, बताओ मांगता है क्या? नहीं मांगता। तो आम का पौधा क्या है? खुद ही खाना बनाता है बेचारा, खुद ही खाता है, तो आम का पौधा हमारा राइट हो जाएगा, ये स्वपोषी का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, ग्रीष्म ऋतु में उगाई जाने वाली फसल को क्या कहते हैं? जो गर्मियों में, जैसे मान लो बरसात वाली हो गई, सर्दियों वाली हो गई, लेकिन जो गर्मी वाली फसल है ना, जब हमें गर्मियों की छुट्टियां लगती हैं तो उस समय कुछ फसलें उगाई जाती हैं, तो उनको क्या बोलते हैं, वो कौन सी है? रबी की फसल तो सर्दी वाली हो गई, तो ये तो गलत हो गया। खरीफ की बरसात वाली हो गई, उसको बोलते हैं जायद की फसल, जो गर्मी में खरबूजा, तरबूज हो गया, उसके बाद में ककड़ी वगैरह हो गई, तो ये सभी क्या हैं? ये सभी जायद की फसलें कहलाती हैं, है ना। इस बात को भी आप ध्यान रखें। अगला है खरपतवार का उदाहरण है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि बताओ निम्न में निम्नलिखित में से कौन सा खरपतवार है? तो गाजर घास हमारा खरपतवार है। ये तो ये सभी जो है ना फसलें हैं, ये अलग अलग पौधे हैं, ये खरपतवार नहीं है। खरपतवार क्या होता है? जो एक्स्ट्रा पौधे उग जाते हैं ना खेतों में, जिन जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती, उनको बोलते हैं खरपतवार। तो गाजर घास जो होती है वो खरपतवार का पौधा है, नाम याद जरूर रखें। अगला क्वेश्चन है हमारा, फसल से अनाजों को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? कोई भी जैसे मान लो ये गेहूं की फसल है, ये गेहूं की फसल है, इसको क्या कर रहे हैं हम, अनाज मतलब अनाज मतलब वही थ्रेसिंग वाला काम है, तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको कई जगहों पर दोनी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? दोनी। तो आपको याद रख लेना, क्या पता ये पूछ ले। वैसे थ्रेसिंग वाला ज़्यादा पूछते हैं, ये दोनी कमी पूछते हैं, ये लोकल एक तरीके से एक क्षेत्र की लैंग्वेज है, तो इसको कमी पूछना है। लेकिन फिर भी आपको तो, क्योंकि हमें एक भी जो क्वेश्चन है वो छोड़ना नहीं है, सभी पढ़ते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर लिया है, तो दोनी जरूर याद रखें। अगला क्वेश्चन है, रेशेदार फसलें कौन सी है? तो गेहूं तो नहीं है, आलू भी नहीं है, सोयाबीन भी नहीं है, लेकिन जो कपास है ना वो क्या है, एक रेशेदार फसल है। यह भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछ लिया जाता है कि बताओ रेशेदार फसल कौन सी है, तो आपको याद रखना है कपास एक रेशेदार फसल है। दसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? रबी की फसल के लिए आपसे पूछा है, वही जैसे खरीफ की पूछा था, अब रबी की पूछ रहे हैं, तो आपको इन दोनों क्वेश्चनों में इन क्वेश्चनों को याद नहीं करना, जैसे मैंने बताया ना वैसे याद करना है। रबी की सभी फसलें याद करनी है, खरीफ की सभी फसलें याद करनी है। तो इनमें से रबी की यानी कि सर्दी में कौन सी फसल बोई जाती है बताओ? तो गेहूँ हमें पता है कि सर्दी वाली फसल है, तो यही तो रबी की फसल है। आप ऐसे भी याद कर सकते हो, अगर आपको मान लो याद करने में थोड़ा सा दिक्कत हो रही हो या भूल रहे हो ना, तो ऐसे याद कर लेना कि भाई रबी को सर्दी लग रही है, है ना। खरीफ तो खरीफ तो किसी का नाम है ही नहीं, है ना, तो उसको तो सर्दी क्यों लगेगी, रबी को क्या लग रही है, सर्दी लग रही है। तो ऐसे याद कर लेना कि भाई रबी की फसलें सर्दी वाली फसलें होती हैं, ठीक है ना। तो ये गेहूँ क्या होता है, रबी की फसलें, बाकी ये किसकी हैं, खरीफ की फसलें हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। फसल चक्रण से मिट्टी की उर्वरकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? फसल चक्रण वही फसल जो है मतलब बदल बदल कर बोना, एक ही फसल को बार बार नहीं बोना, ये होता है फसल चक्रण। तो जो मिट्टी है ना उसकी उर्वरकता बढ़ती है या घटती है या क्या होता है उनमें, उर्वरकता का मतलब है उसकी जो पैदावार, फसल को पैदा करने की जो क्षमता है वो घटती है या बढ़ती है। तो भाई देखो, अगर हम फसल चक्रण फसल को बदल बदल कर बोएंगे ना तो उससे उसकी जो उर्वरकता की क्षमता है वो बढ़ेगी, मतलब उसको और भी वो ज़्यादा अच्छी तरीके से फसल की पैदावार करेगी। तो इसमें आप बढ़ना याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राइजोबियम जीवाणु किस फसल की जड़ में पाए जाने वाली ग्रंथियों में पाया जाता है? मतलब एक फसल की जड़ों में ये एक तरीके से पाया जाता है। तो बताओ कौन सी फसल की जड़ों में राइजोबियम पाया जाता है? तो आपको याद रखना है फलीदार। भाई ये राइजोबियम है ना, ऐसे याद रख लेना भाई, ये जो राइजोबियम है ना ये भी उन्हीं फसलों में पाया जाएगा भाई जिनमें थोड़ा सा मतलब खाने को इसको मिलेगा। तो बताओ जो खाने को इसका मतलब अच्छा कहाँ पर मिलेगा? जो फलीदार जो फसलें होती है ना उनमें वो फली होती हैं, जैसे मूंगफली मान लो, उसमें भी खाने का इसको मिल रहा है कुछ। तो इस तरीके से याद रखना भाई, जो फली वाली फसलें होती है ना उनमें राइजोबियम पाया जाता है उनकी जड़ों में। अगला है मिट्टी को उलटना, पलटना, पोला करना, ये जो पूरी प्रक्रिया है ना मिट्टी को मतलब फसल बोने से पहले मिट्टी को उल्टा जाता है, पलटा जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं जुताई करना। क्या बोलते हैं? जुताई करना। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, याद रखना, है ना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, मनुष्यों में जीवाणु के द्वारा होने वाला एक सामान्य रोग है। मनुष्य में कौन सा ऐसा रोग है इनमें से जो जीवाणु के द्वारा होता है। अब इसमें भी आपको एक काम करना है, जीवाणु के द्वारा जितने भी रोग होते हैं, वैसे अगली वीडियो में मैं कोशिश करूंगा अगर मुझे याद आ जाएगा तो अगली वीडियो में जीवाणु, विषाणु, इनसे होने वाले जो रोग हैं उनकी ट्रिक लेकर आ जाऊंगा, जिसमें से आपको एक लाइन पढ़नी है, उसी के बाद आपके पूरे जीवाणु से होने वाले जो भी रोग हैं वो आपको याद हो जाएंगे। तो खैर इसी क्वेश्चन पर हम देखते हैं कि जीवाणु से होने वाला रोग कौन सा है। तो जो टाइफाइड है ना वो होता है जीवाणुओं से। किससे होता है? जीवाणुओं से। तो इसमें अपना अ ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। और उसके बाद है ईस्ट का उपयोग किसके उत्पादन में किया जाता है। एक उत्पादन मतलब हम कुछ उत्पादन करते हैं यानी कि कुछ बनाते हैं तो उनमें हम ईस्ट का प्रयोग करते हैं। तो बताओ कौन सा है, क्या बनाते हैं जब ईस्ट का प्रयोग करते हैं। तो आपको याद रखना है एल्कोहल, जो शराब आती है ना उसको बनाने में ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। अगला है निम्न में से कौन सा प्रतिजैविक है। अब आपको इसमें बताना है कि इनमें से प्रतिजैविक कौन सा है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रेप्टोमाइसिन। क्या हो जाएगा दोस्तों? स्ट्रेप्टोमाइसिन एक प्रतिजैविक है। आपने पढ़ा होगा साइंस में कि प्रतिजैविक क्या होते हैं, तो इसमें स्ट्रेप्टोमाइसिन उसका उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है संचरणीय रोगों का सबसे मुख्य कारण क्या है, मतलब वो किससे होते हैं। संचरणीय क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह पर जो जाते हैं ना संचर करते हैं। जैसे यहाँ मान लो इस व्यक्ति को रोग है तो यहाँ से वो रोग कोई भी एक जानवर हैं या कोई भी हैं वो यहाँ से उठाकर वो इसमें पैदा कर देगा, तो वो किसके द्वारा जाता है, तो वो जाता है घरेलू मक्खी के द्वारा। संचरणीय रोग किससे फैलता है मुख्य रूप से, जो अपनी घरेलू मक्खियाँ होती हैं उनके द्वारा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि डेंगू परजीवी का वाहक है, यानी कि डेंगू जो बुखार होता है ना वो किस मच्छर के द्वारा फैलता है, है ना। तो इसको राइट आंसर हो जाएगा अपना मादा एडिस मच्छर। ये तो आपने बचपन में मतलब शुरू से पढ़ते आ रहे होंगे कि मादा एडिस मच्छर से डेंगू बुखार होता है, है ना। तो ये क्वेश्चन लगा लो, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्ट इंपॉर्टेंट है। मलेरिया और मादा, सॉरी मलेरिया और डेंगू दोनों बुखारों के आपके परजीवी पूछे जाते हैं कि बताओ इनके वाहक कौन हैं, तो आपको याद रखना है मादा मादा एडिस जो मच्छर होते हैं वो इनके वाहक हैं। किसके? डेंगू का तो है मादा एडिस, और मलेरिया का क्या है? मादा एनाफिलीज। कौन सा है दोस्तों? मादा एनाफिलीज। मनुष्य में वायरस से होने वाला एक सामान्य रोग है। एक रोग बताना है आपको जो मनुष्य में वायरस से होता है। जैसे मैंने कहा अभी जीवाणु का हमने पढ़ा है ना, तो वैसे ही वायरस है। तो इस तरीके से हम ट्रिक लेकर आएंगे कल कि वायरस से होने वाले रोग कौन कौन से हैं, जीवाणुओं से होने वाले रोग कौन कौन से हैं। तो खैर यहाँ पर देखते हैं हम, तो यहाँ पर जो वायरस होता है उससे होता है पोलियो रोग। कौन सा होता है? पोलियो। अगला क्वेश्चन है मलेरिया रोग किस मच्छर के काटने से होता है, सॉरी किस जीव के काटने से होता है। तो आपको पता है कि मच्छर जो होता है ये काटता है तब जाके मलेरिया रोग होता है। और कौन सा मच्छर? मादा एनाफिलीज मच्छर।
इसको भी जरूर याद रखें। अगला है सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया था? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछेगा कि बताओ सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया, तो क्या बताओगे? तो आपको बताना है पेनिसिलिन। कौन सा बताओगे? पेनिसिलिन। सबसे पहले प्रतिजैविक खोजा गया था पेनिसिलिन, जरूर याद रखें। ऐसे याद रख लेना भाई, जैसे मान लो आप पढ़ने जा रहे हो तो सबसे पहले क्या लाते हो? पेन लाते हो, है ना भाई। पेन लाएंगे, पेन के बिना तो काम ही नहीं चलेगा। तो पेन तो मतलब प्रत्येक स्टूडेंट के पास होता ही होता है। तो सबसे पहले क्या लाते हैं? पेन। तो पेनिसिलिन ऐसे याद कर लेना, या पेंसिल लाते हैं, पेन लाते हैं, तो पेंसिल, पेंसिल, पेन ऐसे याद कर लेना इसको। अगला है सर्वप्रथम चेचक के बॉय साहब, अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? आपसे ये तो बड़े बड़े जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं ना उनमें भी पूछा जाता है, तो ये तो आपको याद रखना ही रखना है कि बताओ चेचक के टीके की खोज किसने की थी। तो आपको याद रखना है एडवर्ड जेनर ने। किसने की थी? एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है कौन सा जीवाणु दूध को दही में परिवर्तित करता है? ये भी बड़े बड़े एग्जामों में पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताओ कि कौन सा जीवाणु है जो दूध को दही में, यानी कि जो दही जमता है ना हमारा, हम तो दूध रखते हैं फिर उसमें खटाई डालते हैं फिर दही बन जाता है, तो उसको कौन सा जीवाणु है जो बनाता है? तो आपको याद रखना है लैक्टोबैसिलस। कौन सा जीवाणु है? लैक्टोबैसिलस एक जीवाणु है जो दूध को बदलता है दही में, ठीक है। इस जीवाणु का नाम जरूर याद रखें, आपका एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। अगला क्वेश्चन है निम्न में से किस पौधे के पत्तों का उपयोग मलेरिया और डेंगू के उपचार के लिए किया जाता है? एक पौधा है जिसका उपयोग किया जाता है मलेरिया और डेंगू बुखार की दवाइयाँ बनाने में, तो बताओ वो कौन सा पौधा हो जाता है? तो वो हो जाता है गिलोय पौधा। अब आप इसको ऐसे याद रखना भाई, जैसे बुखार आता है तो हम क्या रखते हैं, सिर पर गीला कपड़ा रखते हैं ना, तो बस हो, हो जाएगा आपको याद। गिलो यानी गीला कपड़ा हो गया याद। अब बताओ इसमें कोई दिक्कत आएगी क्या, भूलोगे क्या? नहीं भूलोगे भाई, बुखार आने पर गीला कपड़ा लगते हैं और रखते हैं, तो ऐसे याद कर लेना गिलोय। तो गिलोय जो पौधा है उसके पत्तियों से बनती हैं डेंगू और मलेरिया की दवाइयाँ। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में किस पहले प्रतिजैविक की खोज की थी? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है। अभी हमने पढ़ा था कि पहला प्रतिजैविक कौन सा है, हमने पढ़ा था पेनिसिलिन। पेनिसिलिन पहला प्रतिजैविक है। अब दूसरा क्वेश्चन इससे पूछा जाता है इसकी खोज किसने की थी? याद रखना है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसकी खोज की थी। कब की थी? 1928 में की थी। और ये क्या है? पहला प्रतिजैविक है, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन जरूर याद रखना है। अगला क्वेश्चन है थैलियों में आने वाले दूध को खराब होने से बचाने के लिए क्या किया जाता है? भाई जो दूध आता है ना, जैसे अपन घर पे साधारण रखते हैं दूध को, तो वो अगर एक दिन भी हम रख दें ना तो फट जाएगा, लेकिन वो जो थैलियों में आता है वो तो कई दिनों तक रखा रहता है, वो तो फटता ही नहीं है, वो ख़राब ही नहीं होता है। तो उसको बचाने के लिए वो क्या करते हैं बताओ? तो उसके लिए वो क्या करते हैं, ये आपको इसका आंसर देना है। तो उसके लिए वो करते हैं, क्या करते हैं, उसका पाश्चुरीकरण करते हैं। क्या करते हैं? पाश्चुरीकरण। इसका आंसर मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है, तो आप यहाँ पर देख भी देख भी सकते हो। ये पूरे के पूरे आपको पीडीएफ भी मिलेगी ना, तो आप टेंशन ना करें, सब कुछ आपको मिलेगा, टेस्ट भी होगा और ऐसा आपको कोई भी नहीं करवाएगा। आपको एक और बात बता दें कि मतलब Playlist में जाना, वहाँ पर आपको मिलेगी सर्वोदय विचार परीक्षा की Playlist जब हमारे राजस्थान में हुई थी तो उसकी तैयारी हमने करवाई थी और एक भी दिन ऐसा नहीं गया था जब उस, उसकी तैयारी नहीं करवाई हो, उसका वीडियो नहीं आया हो, रेगुलर उसके टेस्ट लिए थे, तो जिससे बच्चे लगभग हमारे राजस्थान में तैंतीस जिले थे उस समय, अब तो कुछ बदल गए हैं, तो वो जब लगभग उसमें से बीस पच्चीस जो जिलों के टॉपर थे ना वो अपनी वीडियो से ही बने थे, है ना। तो आप भी टेंशन ना करें, आप ज़रूर यहाँ पर बन जाओगे, अपनी जो मतलब स्कॉलरशिप है वो आपको ज़रूर मिलेगी, बस आपको रेगुलर देखना है और याद करना है। तो उसके लिए क्या करता है, हम दूध को क्या करते हैं, पाश्चुरीकरण किया जाता है और इसके द्वारा वो बच जाता है, वो ख़राब नहीं होता, ठीक है, जरूर याद रखें। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, नाइट्रोजन का वायुमंडल से मिट्टी, पौधे और जंतुओं में परिवहन की ये प्रक्रिया क्या कहलाती है। मतलब जैसे मान लो ये धरती है, ये वायुमंडल पूरा हो गया, अब इससे नाइट्रोजन मिट्टी में आएगा, पौधों में आएगा, जंतुओं में आएगा, फिर इस तरीके से चलता रहेगा। तो बताओ इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम नाइट्रोजन चक्र। भाई ये चक्र की तरह घूम रहा है, पौधों में आएगा, जानवरों में, फिर मिट्टी में, मिट्टी से इसमें, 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 इस तरीके से, तो ये चक्र बन गया। तो बस इसी तरीके से याद रख लेना है, इसको बोलते हैं हम नाइट्रोजन चक्र। अगला है सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं? भाई सूक्ष्म जीव यानी कि जो बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, जिनको हम नंगी आंखों से देख ही नहीं सकते, तो वो तो हर जगह पाए जाएंगे ना, तो वायु में भी मिल जाएंगे, जल में भी मिल जाएंगे, मिट्टी में भी मिल जाएंगे, तो सभी यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, ब्रेड बनाते हैं ना, ब्रेड आपने खाए होंगे ना, तो ब्रेड बनाने के दौरान कौन सी गैस उत्पन्न होती है? ब्रेड बनाते हैं उस समय एक गैस उत्पन्न होती है, तो वो होती है कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी होती है? Carbon dioxide. इसको ऐसे भी याद रख लेना भाई, किसी ने कुछ ज़्यादा ही ब्रेड खा लिए तो फिर उसको कार्बन डाइऑक्साइड निकालनी पड़ेगी ना, निकालनी पड़ेगी ना, तो बस ऐसे याद रख लेना, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। अगला क्वेश्चन है, चीनी को अल्कोहल में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो जो चीनी होती है उसको हमें अल्कोहल में बदलना है, तो ये प्रक्रिया कहलाती है किण्वन। कौन सी प्रक्रिया कहलाती है? किण्वन कहलाती है, तो इसको भी जरूर याद रखें। अब आपसे पूछेगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि किण्वन की खोज किसने की थी? किसकी खोज? किण्वन की खोज किसने की थी? तो आपको याद रखना है लुई पाश्चर ने किण्वन की खोज की थी। एक बार कंफर्म कर लेते हैं, तो बिल्कुल जो लुई इकतीसवें में आएगा, तो आप यहाँ पर देख लेना है ना, आपको यहाँ आंसर भी यहीं पर मिल जाएंगे। तो बिल्कुल लुई पाश्चर जो है इसने किण्वन की खोज की थी, जरूर याद रखें दोस्तों इसको। आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन प्रतिजैविक की खोज किसने की थी? ये भी हमने पूछा ही था, तो इसकी खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। किसने की थी दोस्तों? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन प्रतिजैविक की खोज की थी, 1928 में की थी, और ये पहला प्रतिजैविक था, ठीक है ना। क्या था ये? पहला प्रतिजैविक। क्या? पेनिसिलिन पहला प्रतिजैविक था। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और रेगुलर अब आपकी तैयारी होने वाली है, अपनी तरफ से पूरा सौ परसेंट आपको कोशिश रहेगी कि स्कॉलरशिप आपको ही मिले। तो बस आपको भी एक कमेंटमेंट करना है एक तरीके से अपने से खुद से ही कि अब हमें भी रेगुलर पढ़ना है, इसके लिए जो यहाँ पर पढ़ाया जाए ना दोस्तों उसी को आप अच्छे से याद करें, उसमें से एक भी क्वेश्चन ऐसा ना रहे जो आपको याद ना रहे। और एक और बात अपने चैनल पर ही आपको बताएँ, हमारा ऐप भी है जिसको आप इंस्टॉल कर लेना, अबाउट में आपको लिंक भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। संडे को, प्रत्येक संडे को हमने सप्ताह भर में जो भी पढ़ाना उसका टेस्ट लिया जाएगा, उसके माध्यम से आएगा फिर मज़ा, आपको पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी अच्छी है या नहीं है, फिर आपको कौन सी मतलब कितनी अच्छी और तैयारी करने की ज़रूरत है ये आपको वहाँ पर पता चल जाएगा। तो उसको ज़रूर अटेंड करना, संडे को टेस्ट होगा। हालांकि अभी तो हमारी रेगुलर वीडियो आने वाली है तो उसमें और भी जानकारी दे दी जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप चैनल को अगर सब्सक्राइब करना चाहो तो कर सकते हो, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हो। Thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए।